Hello friends, Sangeeta's home tips में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है।
तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तो आप सभी को नवरात्रि की ढेर सारी शुभकामनाएं। तो नवरात्रि के 9 दिन हम यही सोचते रहते हैं कि क्या बनाएं क्या बनाएं, तो समझ में नहीं आता है। और रोज़ रोज़ वो sabudana खिचड़ी, sabudana vada, वो बोर हो जाते हैं, अच्छा भी नहीं लगता है। तो आज मैं लेके आ गई हूँ vrat wale aloo ke paratha. बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं और साथ में ये टमाटर की ज़बरदस्त वाली चटपटी सी चटनी। तो दोनों की recipe मैं इसी वीडियो में शेयर करूँगी, तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। तो चलिए recipe शुरू करते हैं। ये देखिए, मैंने लिए हैं samak. ये समा के चावल भी बोलते हैं इसको, और ये samak होते हैं, सब लोग जानते हैं, तो मार्केट में आसानी से मिल जाते हैं। एक कटोरी मैंने samak लिया है। तो samak को हम मिक्सी के जार में डाल देंगे और इसका आटा तैयार कर लेंगे। वैसे तो samak का आटा रेडीमेड आटा भी मिलता है, वो भी ला सकते हैं। अगर आपके पास नहीं लाया हुआ हो तो मेरी तरह मेरे जैसे इस तरह से जुगाड़ भी कर सकते हैं, यानी कि मिक्सी में डाला और इसका आटा बना लो। तो ये आटा, samak का आटा बिल्कुल तैयार हो गया। घर पे शुद्ध एकदम, कुछ मिलावटी का टेंशन नहीं। तो आटे को एक परात या बोल में, बड़े से बर्तन में निकाल लेंगे। तो ये आटा हमारा बिल्कुल तैयार हो गया है। तो ये देखिए, हल्का सा ये दरदरा सा रहेगा, लेकिन कोई टेंशन नहीं। उसी मिक्सी के जार में मैं यहाँ डाल रही हूँ 1/4 कप मूंगफली के दाने। ये मूंगफली के दाने भुने हुए हैं, पहले मैंने भून के रख लिया है। और साथ ही डाल दूँगी 2 हरी मिर्च तीखे के लिए। तो थोड़े छोटे टुकड़ों में काट के डाल दी हूँ ताकि आसानी से पिस जाए। इसका भी हमें बहुत ज़्यादा फाइन नहीं बनाना है पाउडर, दरदरा सा पाउडर बनाना है। तो ये देखिए, मिर्ची और मूंगफली के दाने अच्छे से पिस चुके हैं। ये देखिए, हल्का दरदरा सा पाउडर बन गया है। तो ये हमारा मूंगफली का मिर्ची का पाउडर भी तैयार हो गया है। तो ये हम इस आटे में डाल देते हैं। तो फ्रेंड्स, एक बार ज़रूर ट्राई करना, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं ये खाने में। और ये मैंने लिए हैं 2 उबले हुए आलू। तो आलू को पहले ही उबाल के ठंडा कर लेंगे। ठंडा करने के बाद ये देखिए, कद्दूकस से यहाँ आलूओं को कद्दूकस कर देंगे, यानी कि ग्रेट कर देंगे। तो यहाँ मैं सजेस्ट करूँगी आपको कि मतलब आप जैसे हाथों से मैश करके डाल देते हैं ना आलू को, वैसे नहीं डालना है, इसी से ग्रेट करके डालना है। साथ ही डाल देंगे हरा धनिया बारीक कटा हुआ, नमक डाल देंगे सेंधा नमक उपवास वाला, जीरा डाल देंगे, थोड़ी सी काली मिर्च का पाउडर डाल देंगे। आप अगर यहाँ मतलब लाल मिर्च पाउडर और हल्दी पाउडर खाते हो तो आप वो भी डाल सकते हो, मैं यहाँ नहीं डालती हूँ।
तो अच्छे से पहले इसमें पानी वगैरह नहीं डालना है, आलू के साथ ही हमें अच्छे से इसको मैश करना है, क्योंकि अगर पहले ही पानी डाल देंगे तो ये गीला भी हो सकता है आटा। तो पहले आलू के साथ अच्छे से मिक्स करेंगे, फिर ज़रूरत के अनुसार थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसका आटा तैयार करेंगे। तो आटा थोड़ा सा हल्का सा टाइट टाइट ही करना है, हमें गीला नहीं आटा लगाना है। ये देखिए इस तरह से आटा लगा के हमें 10 मिनट के लिए रेस्ट के लिए रख देना है। 10 मिनट आटा रेस्ट करेगा, तब तक हम चटपटी सी चटनी बना लेते हैं आलू के पराठे के साथ खाने के लिए। तो यहाँ कढ़ाई में मैंने तेल डाला है, आप घी भी डाल सकते हो। उसमें डाल दिया है जीरा, कड़ी पत्ता और ये 2 बारीक कटी हुई हरी मिर्ची। तो इनको थोड़ा सा हरी मिर्ची को हम चला देंगे, ये देखिए हल्का सा। फिर यहाँ मैंने लिए थे 3 से 4 टमाटर, उनको थोड़ा मोटा मोटा ही काट लिया है, बारीक नहीं काटा है। आप चाहे तो बारीक भी काट सकते हो। तो टमाटर डाल के अच्छे से एक बार चला देंगे, यानी कि मिक्स कर देंगे। ये देखिए, और इसे हम थोड़ा सा नमक डाल देंगे ताकि टमाटर अच्छे से गल जाए। और नमक ध्यान रखना, उपवास में सेंधा नमक ही डालते हैं तो वही डालना है। तो नमक डाल के अच्छे से मिक्स करके इसे छोड़ देना है ढक्कन लगा के 2 से 3 मिनट के लिए। टमाटर को हमें बिल्कुल सॉफ्ट करना है, गला लेना है। तो ये ढक्कन लगा के 2 से 3 मिनट हमें छोड़ देना है इसे। उसके बाद ये देखिए तीन मिनट के बाद ये देखिए टमाटर अच्छे से ये देखिए सॉफ्ट हो गए हैं बिल्कुल अच्छे तरीके से। और इसमें कोई भी पानी वगैरह नहीं डालना है, क्योंकि टमाटर में तो ऑलरेडी पानी रहता है, निकलता है। तो ये देखिए टमाटर के पानी से ही टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं। तो थोड़ा सा और मैश कर देते हैं हल्का हल्का चम्मच से ही। और ये देखिए बिल्कुल अच्छी तरीके से, कोई कोई तो टमाटर थोड़े मोटे हैं और कोई कोई अच्छे से मैश हो गए हैं। तो ये बहुत ही ज़्यादा चटनी मस्त लगती है। तो यहाँ थोड़ा सा मैं काली मिर्च का पाउडर भी डाल रही हूँ। इसमें भी ऑप्शनल है, आप हल्दी और लाल मिर्च खाते हो तो वो भी डाल सकते हैं। और ये देखिए थोड़े से मतलब 1 मिनट और इस तरह से चला लेंगे। उसके बाद हम बारीक कटा हुआ डाल देंगे हरा धनिया। हरा धनिया डाल के अच्छे से मिक्स करेंगे। अभी इसे पकाने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये चटनी हमारी बनके तैयार हो गई है। तो ये आलू के पराठे के साथ बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है ये वाली चटनी। तो आप ज़रूर ट्राई करना, पराठे के साथ ये चटनी भी ज़रूर ट्राई करना, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। तो चटनी भी हमारी रेडी हो गई है। तो चलिए अभी आटे को देखते हैं। तो चटनी जब तक बनी हमारा आटा भी रेस्ट कर लिया है। तो अब इसमें 1 चम्मच घी डाल के और अच्छे से एक बार मसल लेंगे आटे को, थोड़ा सा चिकना कर लेंगे। ये देखिए, तो अब क्या करेंगे हम, ये देखिए ये मैंने लिए है पॉलीथीन यानी कि प्लास्टिक सीट। तो इस पर थोड़ा सा घी डालेंगे और इसे थोड़ा सा चिकना कर लेंगे। मतलब जिसको मतलब रोटी ये बनाने में दिक्कत आती है ना, वो ये वाला प्रोसेस कर सकते हैं। और जिसको जैसे बाजरे की रोटी ये सब बनाना आता है ना हाथ से, तो उस तरीके से हाथ से भी आप बना सकते हैं। तो ये देखिए इस तरह से लोई लेंगे। तो लोई थोड़ी सी रोटी से थोड़ी सी ज़्यादा ही लोई लेनी है, जो हम रोटी बनाते हैं ना उससे थोड़ा सा एक्स्ट्रा ही लोई लेनी है। तो इस पर भी थोड़ा सा घी लगाएंगे और प्लास्टिक पे दोनों पूरे मतलब प्लास्टिक को पूरा चिकना करेंगे। और इस तरह से ये देखिए हाथ से ही फैलाएंगे तो ये आसानी से फैल जाती है। इस तरह से फैलाते हुए गोल इस तरह से रोटी जैसे बना लेंगे। ये देखिए कोई बेलन वगैरह की ज़रूरत नहीं पड़ती है रोल करने की। ये देखिए इस तरह से हाथ से ही आप इस तरह से फैलाएंगे ना तो बिल्कुल अच्छी तरीके से फैल जाएगी। और इसे आप मोटा पतला जैसे भी बनाना चाहते हैं बना सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा हल्का सा मोटा ही रखना, बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाना है। तो ये देखिए बिल्कुल अच्छी तरीके से गोल हमारी रोटी बन चुकी है। तो तवा रखेंगे गैस पे, तवे पे थोड़ा सा घी डाल देंगे, अच्छे से चिकना कर देंगे। उसके बाद हम रोटी को डाल देंगे, पराठे को इस तरह से डाल देंगे। तो ये देखिए इस तरह से प्लास्टिक से आसानी से निकल भी जाती है और इस तरह से हम पराठे आसानी से बना सकते हैं। और अगर आप बाजरे की रोटी आपको बनानी आती है तो आप हाथ से उस तरह से भी बना सकते हैं इसको, नहीं तो फिर जो सूखा आटा हमें samak का आटा एक्स्ट्रा रखना पड़ेगा और वो सूखा आटा लगा के आप बेलन से रोटी के जैसे बेल भी सकते हैं, वो ये वैसे भी बेल जाती है। तो एक तरफ से अच्छे से सिकने के बाद हम इसे पलट देंगे और दोनों तरफ से घी लगा के हमें अच्छे से इसे सेक लेना है। तो इसे बहुत ज़्यादा मतलब धीमी आंच पे सेकने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, थोड़ा सा मीडियम आंच पे भी सेकेंगे तो चलता है। और बिल्कुल एकदम करारी सी मतलब गोल्डन गोल्डन सिक के तैयार होती है ये और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है ये आलू के पराठे। तो रोज़ रोज़ का sabudana ये सब खा के बोर हो गए तो ये वाली recipe ज़रूर ट्राई करना, आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएंगे ये आलू के पराठे और टमाटर की चटनी, दोनों चीज़ें साथ में ज़रूर ट्राई करना। तो दोनों तरफ से घी लगा के हम पराठे को अच्छे तरीके से सेक लेंगे। तो ये देखिए कितना बढ़िया गोल्डन कलर आया है। तो आप अगर बेलन से बेलेंगे तो ये साइड से फटेगी, तो आप बेलन वैसे फटेगी तो वैसे भी बना सकते हैं, नहीं तो फिर कुछ बर्तन लेके गोल ऐसे काट भी सकते हैं, बड़ी सी रोटी बना के बीच में ऐसे गोल काट के वैसे भी बना सकते हैं। तो ये आपकी मर्ज़ी है किस तरीके से बनाएं, लेकिन ये बेस्ट तरीका है, कोई झंझट नहीं रहेगा और आसानी से बन जाएगा। तो ये देखिए Paratha हमारा कितना अच्छा सिक के तैयार हुआ है। ऐसे ही हम सारे पराठे बना लेंगे। ये देखिए इस तरीके से मैंने सारे पराठे बना लिए हैं। तो उतने आटे में हमारे 5 पराठे बनके तैयार हुए थे। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बने थे। आप भी ज़रूर ट्राई कीजिए इस नवरात्रि और मेरे साथ शेयर कीजिए कि आपकी recipe कैसी बनी और आपको कैसी लगी। बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है, तो ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर करना ना भूलें। ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। मेरी recipe पसंद आई है तो लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए। मिलते हैं ऐसी मज़ेदार वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।